दोस्तों, हमारे पृथ्वी पर पाए जाने वाले विशालकाय जीव डायनासोर को लगभग सभी बंदे जानते होंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी ये सोचा है कि इतनी ज़्यादा संख्या वाले और पृथ्वी पर पाए जाने वाले सबसे कुशल जीव कैसे विलुप्त हो गए? अगर नहीं जानते तो दोस्तों, हम अपने इस वीडियो में डायनासोर के जन्म से लेकर अंत तक की कहानी आपको बताएंगे। दोस्तों चलिए बिना देर किए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक समय में हमारी दुनिया में डायनासोर का राज्य था। ये विशालकाय जीव वहाँ रहते थे जहाँ आज हम रहते हैं। दोस्तों, ये दैत्याकार बड़े विचित्र डायनासोर ने हमारे पृथ्वी पर लगभग 14 करोड़ साल तक राज्य किया था, जिनकी हजारों प्रजातियाँ पाई जाती थी और इनमें से कुछ प्रजातियाँ शाकाहारी होते थे तो कुछ मांसाहारी होते थे। दोस्तों, कुछ डायनासोर बहुत ही शांत स्वभाव के होते थे तो कुछ बहुत ही हिंसक और ख़तरनाक स्वभाव के होते थे। दोस्तों, ये जीव उस समय के सबसे सफल जीव माने जाते थे, लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ, आखिर ऐसा कौन सी घटना घटी जिससे कि इनका नामो निशान मिट गया। दोस्तों, इसके लिए हमें करोड़ों साल पीछे जाना होगा और डायनासोर के उन अंतिम दिनों के बारे में हमें गहराई से जानना होगा। तो चलिए दोस्तों, आज से करीब 6.5 करोड़ साल पीछे और जानते हैं कैसे हुआ डायनासोर का अंत। दोस्तों, आज से करीब 6.5 करोड़ साल पहले आज की तरह ही धरती पर मौसम सामान्य था और समुद्र की ठंडी हवाएं थे और बड़े-बड़े पेड़ पौधे थे और इसी के साथ चारों तरफ डायनासोर के चिल्लाने और चीखने की आवाज़ें थीं। ये उस समय की बात है जब डायनासोर की सभी प्रजातियां बड़े आनंद से पृथ्वी पर जीवन गुजार रहे थे। तब 10 करोड़ साल पहले ही इनकी किस्मत लिखी जा चुकी थी। दोस्तों, आज से लगभग 10 करोड़ साल पहले एक छोटा सा एस्टेरॉयड का टुकड़ा जो सुदूर अंतरिक्ष से आ रहा था और वह पृथ्वी से लगभग 20 करोड़ मील दूर मंगल और बृहस्पति ग्रह के बीच बने क्षुद्र ग्रह में घूम रहे एक बड़े से एस्टेरॉयड से टकरा जाता है। इस टकराव में उन बड़े एस्टेरॉयड का दिशा बदल जाती है और वह क्षुद्र ग्रह से निकलकर सीधे पृथ्वी की ओर लगभग बाईस हज़ार मील प्रति घंटे के स्पीड से बढ़ने लगता है। जब यह एस्टेरॉयड पृथ्वी से तीन लाख चौरासी हज़ार किलोमीटर की दूरी पर था, तब धरती से शायद ये विशालकाय जीव का अंत ना होता यदि यह एस्टेरॉयड पृथ्वी के उपग्रह चांद से टकरा जाता। लेकिन नीति को कुछ और ही मंजूर था, क्योंकि यह एस्टेरॉयड चांद के काफ़ी करीब से गुजरा था। 40 किलोमीटर बड़ा यह एस्टेरॉयड हर सेकंड पृथ्वी के नज़दीक बढ़ रहा था। दोस्तों, जब यह एस्टेरॉयड पृथ्वी के वातावरण में आया तो इसके रफ्तार काफ़ी ज़्यादा तेज हो गई।
जो करीब सत्तर हज़ार किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से पृथ्वी की ओर बढ़ने लगा और पृथ्वी के वातावरण में आते ही ये एक आग के गोला में बदल गया। दोस्तों, इसकी रफ्तार इतनी ज़्यादा थी कि ये करीब चार मिनट में अटलांटिक महासागर को पार कर लिया था और कुछ ही क्षण में ये स्ट्रेट मैक्सिको के खाड़ी के पास ज़मीन से टकराता है और लगभग पैंतीस हज़ार डिग्री सेल्सियस की ऊर्जा वाला एक भयानक विस्फोट होता है। दोस्तों, इस टकराव का विस्फोट लगभग 10 हाइड्रोजन बम के विस्फोट के बराबर था। दोस्तों, ये विस्फोट इतना शक्तिशाली था कि इसके टकराते ही धरती की लाखों टन धातुएँ अंतरिक्ष में चली गई। और इतना ही नहीं दोस्तों, टकराव वाले जगह पे करीब 180 किलोमीटर चौड़े और 20 किलोमीटर गहरे एक गड्ढा का निर्माण हो गया था। और इस टकराव के बाद ही पृथ्वी पर बड़े बड़े भूकंप के झटके आने लगे, जिसके कारण समुद्र में बड़ी बड़ी लहरें बनने लगी और एक के बाद एक सुनामी की बड़ी लहरें चारों तरफ बढ़ने लगी। इतना ही नहीं, भूकंप के कारण पृथ्वी पर मौजूद सभी सक्रिय ज्वालामुखी बाहर निकलने लगे, जिसके कारण डायनासोर के साथ कई छोटे बड़े जीवों का विनाश शुरू हो गया। दोस्तों, इस विस्फोट में रेडिएशन की मात्रा इतनी बढ़ गई थी कि 800 किलोमीटर के दायरे में आने वाले सभी जीव पूरी तरह जलकर खत्म हो गए थे, जिसमें उड़ने वाले डायनासोर की कुछ प्रजातियाँ धरती से बच गईं। लेकिन विस्फोट के कारण जो मेटल हमारे पृथ्वी से अंतरिक्ष में चले गए थे, वो ग्रेविटी के कारण आग के गोले बनकर पृथ्वी पर बरसने लगे, जिसके कारण उड़ने वाले जीव का भी हवा में ही अंत हो गया था। और विस्फोट के कुछ समय बाद ही हमारे पृथ्वी का तापमान लगभग 200 डिग्री से भी ऊपर चला गया था, जिसके कारण जो डायनासोर विस्फोट वाले जगह से हजारों किलोमीटर दूर थे, वो भयानक गर्मी के कारण मारे गए। दोस्तों, इस महाविनाश में केवल वही जीव बच सके जिनका वजन लगभग 25 किलो से भी कम था, क्योंकि ये जानवर महाप्रलय और भयानक गर्मी से बचने के लिए ज़मीन के अंदर ही रहना शुरू कर दी थी।